हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में। मैं हूँ Ekta Yadav और आज की हमारी recipe है वो साबूदाने की खिचड़ी है। इस खिचड़ी का एक एक दाना अलग अलग दिख रहा है ना। अगर आपकी खिचड़ी चिपचिपी बनती है, खिली खिली नहीं बनती है, तो आप मेरे तरह से बनाएंगे तो आप भी इसी तरह से आसानी से बना सकते हैं। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो जब भी आप साबूदाने को भिगोएं उससे पहले अच्छे से उसको धो लीजिए। मैंने इसको दो से तीन बार पानी में अच्छे से धो लिया है। अब इसे हम भिगो के रखेंगे चार से पाँच घंटे के लिए। तो आप जितने साबूदाने लेंगे उससे थोड़ा सा कम पानी लेंगे। जैसे एक कटोरी साबूदाने में एक कटोरी से थोड़ा कम पानी लेंगे। जिस लेवल में हमारे साबूदाने रहेंगे उससे थोड़ा सा नीचे होने चाहिए पानी का लेवल। तो यहाँ पर मैंने इसको चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ दिया था भीगने के लिए। तो आप देख रहे हैं ये भीग चुके हैं। जब हम उंगली से इसको ऐसे दबा के देखेंगे तो ये आसानी से दब रहे हैं। तो ये हमारे साबूदाने तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी खिचड़ी चिपचिपी बनती है तो उसका मेन कारण यही होता है कि उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती है। तो आप पानी थोड़ा कम डालिए। अब हम कढ़ाई में डालेंगे घी या तेल, जिसमें भी आप बनाना चाह रहे हैं। मैं यहाँ पर दो चम्मच देसी घी ले रही हूँ और जैसे ही हमारा घी गर्म हो जाएगा हम इसमें सबसे पहले डालेंगे जीरा। तो यहाँ पे आधी चम्मच मैंने डाल दिया है और ये हल्का सा ब्राउन हो गया है। अब मैंने लिया है एक हरी मिर्च को इस तरह से बारीक बारीक काट लिया है। साथ में लिया है मैंने मीठा नीम के कुछ पत्ते और इसी के साथ मैंने एक आलू को इस तरह से बारीक बारीक टुकड़ों में काट लिया है। तो इन तीनों चीज़ों को डालेंगे। आलू को हम दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर ऐसे ही चलाते हुए पका लेंगे। इसमें हल्का सा कलर आ जाएगा और साथ ही हल्के से सॉफ्ट भी हो जाएंगे। तो अब इसमें दो से तीन मिनट हो चुके हैं, कलर भी आ गया है। इसमें हम डालेंगे मूंगफली दाना। तो मैंने पहले से ही मूंगफली को इस तरह से भून के रखा हुआ है और छिलका भी हटा लिया है। आपके पास कच्ची है तो आप पहले डाल दीजिए। जब हम आलू डालते हैं तो आलू के साथ साथ मूंगफली भी फ्राई हो जाएगी, उसमें कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो मैंने इसको डाल दिया है और थोड़ी देर के लिए हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसमें थोड़ा सा भी अगर कच्चापन रहेगा तो वो निकल जाएगा। और अब इसमें हम डालेंगे मसाले। बहुत सारे मसाले हम खिचड़ी में नहीं डालते हैं। लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और साथ में नमक, बस यही चीज़ें डलेगी। आप लाल मिर्च खाते हैं तो डालिए, अगर आपके लाल मिर्च नहीं चलती है तो आप इसमें हरी मिर्च या काली मिर्च को डाल दीजिए कूट के। हम लोग लाल मिर्च खाते हैं इसलिए मैं लाल मिर्च डाल रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें हम डालेंगे अब एक टमाटर को इस तरह से बारीक बारीक काट लिया है। छोटा टमाटर लिया है, बहुत बड़ा नहीं है। तो इसको डाल के अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। थोड़ी सी देर के लिए पकाएंगे, एक मिनट के लिए।
तो खिचड़ी में ज़्यादा समय नहीं लगता है और मैं ज़्यादा लंबी वीडियो भी नहीं डालती हूँ। लोग कम पसंद करते हैं लंबी वीडियो को, कम समय में ज़्यादा जानकारी पसंद करते हैं। तो लीजिए, अब मैंने डाल दिया इसमें sabudana और एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक या काला नमक। आप व्रत में खा रहे हैं तो काला या सेंधा नमक डालिए या नॉर्मल भी डाल सकते हैं आप। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और हम इसको दो से तीन मिनट के लिए बस ऐसे ही चलाते हुए पका लेंगे ताकि मसाले हमारे दाने के अंदर अच्छे से चले जाएं। और इस देख रहे होंगे खिचड़ी का एक एक दाना अलग अलग से दिख रहा है। ऊपर से डालेंगे हरा धनिया और इसमें आधा नींबू भी निचोड़ देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, खिचड़ी हमारी बनकर तैयार है। गर्मा गर्म आप दही के साथ सर्व कीजिए या फिर आप ऐसे भी खा सकते हैं। व्रत में खाइए, साथ में अगर आपका कभी चटपटा खाने का मन करे तो इसे आप बनाकर खा सकते हैं। और आपको मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी वाले बटन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए।